एडवांटेज़ औफ एसेड़ एडवांटेज़ क्या है फाइदे क्या है वो देखते हैं पहली चीज़ जरा देखिए हाइड्रोक्लोरिक एसेड इस रिलीज़ इन्टु स्टमक तु ब्रेक डाउन ओफ प्रोटीन एंड है इन दी डाइजेशन तो पहला एडवांटेज क् हमारे स्टमक में इतना खतरनाक एसेड है कि अगर आपने एक बूद यहां से डाली तो यहां से निकल जाएगी तो पेड़ तो बिल्कुल सही रहता है तो पेड़ में एक लेयर रहती शायद म्यूकस म्यूकस बोलते हैं वो क्या होती है प्रोटेक्टिव लेयर होती हमारे स स्टमक के अंदर जो एसेड से खराब नहीं होती है ठीक है तो उसकी वज़ज हमारे स्टमक में कुछ नहीं होते है अगर आपने कोई पत्थर वगएरा भी खा लिया उसको भी डाइजिस्ट कर देगा क्यों क्यूंकि उसका कैसा नेचर होता है करोजी नेचर होता है ठीक है तो जितना भी हम खाना खाते है उसका ब्रेकडाउन करता है साथ के साथ जब आप खाते हो आपने ऐसे निवाला लिया शाही पनीर का मस्त है जो आपने शादी में खाना खाया अब उस बंदे ने कैसे खाना बनाया होगा गंदे जंदे आतों से बना दिया हो शायद पूरे hydrochloric acid क्या करता है उन bacteria's वगएरा को भी kill करने का काम करता है so hydrochloric acid kills the bacteria coming to the stomach with the food इसके बाद बिटा vinegar आपको पता ही है खाने वगएरा के काम आता है इसमें pickles वगएरा रखे जाते है Chinese food वगएरा आप लोग अगर चाउमीन वगएरा खाते होगे तो उसमें डालते होगे ऐसे हैं सिरका और खटा-खटा लगता है बड़ा मस्त तो बिटा वो क्या करता है आपको साट टेस्ट देता है खटा टेस्ट देता है जो कुछ लोग को पसंद होता है आगे बढ़ते है lemon contains citric acid जो बिटा हमारे क्या करता है endization में help करता है ठीक है orange और आमला बिटा इनके अंदर कौन सा होता है ascorbic acid होता है कौन सा होता है बिटा ascorbic acid जो बिटा क्या होता है scurvy के scurvy हो जाती है न मैं teeth में पढ़ा होगा आपने 8th class में तो बिटा उस disease से advantages है acid के ठीक है यहीं पर हमारा acid वाला जो topic है वो खतम होता है इसके बाद हम देखेंगे basis ठीक है और उसके बाद salts क्लियर होगे बात या नहीं please note it down